भी। <clears throat> सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। My name is Faseeh Rahman और आज हम physics, particle physics crash course start करने लगे हैं। <clears throat> सबसे पहले हम ये देखेंगे कि particle physics क्या है, एक्चुअली उसकी जो कन्वेंशनल डेफिनेशन है वो क्या है, फिर Basic Forces वो कौन-कौन सी हैं, फिर standard model क्या कहलाता है, हिग्स फील्ड क्या है, डिस्कवरी ऑफ एंटी पार्टिकल कैसे हुई, फैमिलीज ऑफ पार्टिकल क्या हैं, कौन-कौन से लॉज जो conservation laws हैं वो इंपॉर्टेंट हैं उसको भी हम देखेंगे, नेचुरल यूनिट्स क्या बला होते हैं उनको हम, अ, क्यों यूज़ करते हैं और वो क्या हैं, पार्टिकल इंटरेक्ट किस तरह से करते हैं एट द फंडामेंटल स्केल, ठीक है, ऑफ शेल और ऑन शेल पार्टिकल के बारे में देखेंगे और डेफिनेटली इसकी तीन इंटरेक्शन भी देखेंगे, और कलर चार्ज क्या होता है, यूनिफिकेशन क्या चीज़ है, इलेक्ट्रोवीक थ्योरी है, ग्रैंड यूनिफिकेशन है, theory of everything है, फिर एक्सपेरिमेंटली हम जो, अ, particle physics कर रहे होते हैं वो हम कैसे करते हैं, और फिर कुछ लिमिटेशन जो standard model की है मैं उसको डिस्कस करूंगा इस क्रैश कोर्स में। तो I hope ये दो दिन का कोर्स होगा, आज हम दो सेशन करेंगे और कल हम दो सेशन करेंगे, अ, लेकिन ये डिपेंड करता है कि हम इसको किस तरह से लेके चल रहे हैं या किस तरह से क्वेश्चन हो रहे हैं। अच्छा, तो फर्स्ट हम देखते हैं कि particle physics है क्या। जो इसकी डेफिनेशन है, particle physics और we can say high energy physics is the study of fundamental subatomic particles. जो बेसिक subatomic particles हैं उनकी स्टडी है, including both matter and anti matter, matter भी और एंटी मैटर भी, दोनों की जो, अ, हमारे पास है, दोनों को इंक्लूड करके हम उसको पढ़ते हैं। और फिर जो फोर्स कैरियर्स हैं पार्टिकल, उनकी जो फंडामेंटल इंटरेक्शन है जिसकी वजह से मैटर आपस में इंटरेक्ट करता है, उनकी स्टडी को हम क्या कहते हैं, particle physics. तो एट इन सिंपली हम वो ये कह सकते हैं कि particle physics deal with the fundamental particles and their fundamental interaction as well. अब सिंपलिसिटी के साथ यहाँ पे देख सकते हैं क्या कि ये मैटर है, मैटर के बाद हम मॉलिक्यूल पे आ गए, मॉलिक्यूल के अंदर हम आए तो हम एटम है, एटम के अंदर हम देखते हैं तो न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं उसके अराउंड, और फिर जब उसके अंदर डीप डिग करते हैं तो हमें लगता है कि प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स हैं, लेकिन प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन भी एक्चुअली फंडामेंटल पार्टिकल नहीं है, they are actually composite particle, और जो कि किन से मिलके बने हैं, क्वार्क्स हैं और ग्लूऑन्स हैं वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये जो एट द एंड हमारे पास मिल रहे हैं that are the elementary particles और we can say the fundamental particles. Okay, अब पहले ही सवाल ये पैदा होता है कि particle physics कैसे लोग स्टडी करते थे जब तक पार्टिकल एक्सेलरेटर नहीं थे। तो ये आपको एक बड़ी मजे की यहाँ पे डायग्राम नजर आ रही है, ये वाली कॉस्मिक शावर्स आते थे आउटर स्पेस से, खास करके जो आपके पास, आयोनिक बेल्ट आती है या एक बीम आती है या एक विंड आती है जो कि सूरज की तरफ से आ रही होती है, वो यहाँ पे आके आपके पास इंटरेक्शन करती थी, अ, करती है अभी भी इन्वायरमेंट से। तो आपके पास एक कॉस्मिक शावर नीचे की तरफ आता था, इलेक्ट्रॉन आयन पेयर बनते थे, इलेक्ट्रॉन पॉजिट्रॉन पेयर बनते हैं, पायोन पेयर्स बनते हैं, तो डिफरेंट पार्टिकल्स जो हैं वो आपकी अपर एटमॉस्फेयर पे क्रिएट होते थे अबाउट इतने डिस्टेंस पे, ठीक है। और वो फिर कॉस्मिक शावर नीचे तक आता था, जिसको हम नीचे रखे हुए डिटेक्टर्स में डिटेक्ट करके हम particle physics को स्टडी करते थे। तो ये एक सिंपल सी डायग्राम यहाँ पे नजर आ रही है आपको कि फर्स्ट इंटरेक्शन हुई तो आपके पास पाइऑन मिले, म्यूऑन मिले, इलेक्ट्रॉन मिले, पॉजिट्रॉन मिले, तो इस तरह से आपके पास पार्टिकल बनते चले जाते थे, नेचुरली अपर एटमॉस्फेयर से आते थे और उसको फिर आप स्टडी करते थे नीचे डिटेक्टर्स रख के, ठीक है। तो ये फर्स्ट वे था पार्टिकल फंडामेंटल स्केल्स में पार्टिकल को स्टडी करने का। और डेफिनेटली आप अगर स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ी है तो पाइऑन प्रॉब्लम था कि अगर पाइऑन का डिके टाइम इतना है तो वो कैसे ज़मीन तक पहुंच जाता है, तो बिल्कुल वो कॉस्मिक शावर से ही बन के आपके ज़मीन तक पहुंचता था। तो ये एक जनरल सा आइडिया है कि particle physics एक्चुअली पहले कॉस्मिक शावर्स को स्टडी करके क्या उसको देख के हम उसको स्टडी करते थे नंबर ऑफ particles को। अच्छा, नेक्स्ट, ये बड़ा मजे का सवाल है, why physics do particle physics, मतलब particle physics क्यों की क्यों जाती है? क्योंकि इसका इसको ये क्वेश्चन इसलिए से उठाया जाता है क्योंकि particle physics as such technology की तरफ नहीं आती। जैसे कि ब्लू एलईडी डिस्कवर की, तो ब्लू एलईडी डिस्कवर करने के बाद हमारी जो लाइट सोर्सेज थे वो रेवोल्यूशनाइज हो गए। इसी तरह ग्रीफीन डिस्कवर हुई, उसने भी चीज़ों को रेवोल्यूशनाइज कर दिया, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन particle physics as such directly intact नहीं कर रही होती, डायरेक्टली आपकी जो टेक्नोलॉजी है उसको नहीं इन्हेंस कर रही होती। तो इसकी सिंपल सा आंसर है, simply they are curious about it. Curious किस बेस पे? कि particle physics the study of fundamental constituents of nature, ठीक है। फंडामेंटली हम कहाँ से ओरिजिनेट हुई हैं, हमारा ओरिजिन क्या है, तो उस फंडामेंटल स्केल को स्टडी करने के लिए पीपल आर क्यूरियस, ठीक है। तो इस फंडामेंटल पार्टिकल या अगर हम ये देख लें कि किस तरह से ओरिजिनेट हुए हैं, तो हम ओरिजिन ऑफ our universe भी और शेप ऑफ universe भी देख सकते हैं। और फिर जिस तरह से चीजें काम कर रही हैं, मतलब why the strong force exist, why the weak force exist, हम उस वाई का आंसर भी फाइंड करने की कोशिश कर सकते हैं। Why the things are as the way they are, ठीक है, जैसे कि चीजें चल रही हैं ऐसे क्यों चल रही हैं, उसका आंसर जानने के लिए हम particle physics ढूंढते हैं। बिकॉज अगर हमें फंडामेंटल स्केल पे बेसिक चीजें पता चल जाएं तो हम उसके बारे में अच्छे तरीके से प्रेडिक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट, दूसरी बात, हमारे पास जो ओरिजिन ऑफ universe है जिसको हम बिग बैंग से बताते होते हैं कि big bang origin of universe है, उस स्मॉलर स्केल पे भी, मतलब जब एट द स्पॉट जब बिग बैंग हुआ उसके बिल्कुल ten to the power about minus forty three seconds के बाद भी जो particles थे वो बहुत ही फंडामेंटल स्केल पे, बहुत टाइनी पार्टिकल जो कि जिनको हम subatomic पार्टिकल कहते हैं या फंडामेंटल पार्टिकल पार्टिकल कहते हैं, वहीं से ओरिजिनेट हुआ। तो अगर हमें ये पता चल जाए कि किस तरह से फंडामेंटल पार्टिकल इंटरेक्ट करते हैं तो हम ये बता सकते हैं कि अर्ली universe कैसी थी, ठीक है। तो हम अल्टीमेटली ये चाह रहे हैं कि हम ओरिजिन ऑफ universe को फाइंड कर सकें, जो कि हम एक्चुअली कहते हैं कि बिग बैंग थ्योरी के साथ है, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी वे थी कि हम particle physics करते क्यों हैं। अच्छा, नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि जो fundamental forces हैं, जिनको Basic Forces कहते हैं नेचर की, वो क्या क्या हैं। पहली फोर्स gravity की फोर्स, लेकिन बड़ी मजे की बात particle physics में हम gravity को नहीं पढ़ते, एक्ट करती है डेफिनेटली सारे पार्टिकल पे। गेज सिमेट्री, यहाँ पे मैं जैसा आइडिया दे रहा हूँ, आपके पास ग्रुप थ्योरी से सिमेट्रीज निकलती हैं जिसको डेफिनेटली डिफरेंट फोर्सेस फॉलो करती हैं, मैथमेटिकली हम उसको रिलेट कर लेते हैं। डेफिनेटली gravity को हम डील नहीं करते तो उसकी हमारे पास कोई आइडिया नहीं है। अगर वो होगा, अगर gravity को क्वांटाइज किया जा सकेगा, अभी gravity क्वांटाइज नहीं है, क्वांटा की फॉर्म में नहीं है, चंक्स की फॉर्म में नहीं है, तो उसका जो चार फोर्स कैरियर होगा वो होगा ग्रेविटॉन, और उसकी रेंज होगी इनफाइनाइट, because वो वन ओवर आर स्क्वायर के साथ डील कर रही है, और उसकी रिलेटिव स्ट्रेंथ है ten to the power minus thirty nine. किसके लिहाज से? स्ट्रॉन्ग फोर्स के लिहाज से। स्ट्रॉन्ग फोर्स की अगर वन कह दें तो gravity की होगी ten to the power minus thirty nine, very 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 small as compare to the strong force. इसीलिए जो फंडामेंटल पार्टिकल हैं, जो subatomic पार्टिकल हैं, उन पर ये कहने कि gravity एक्ट ही नहीं करती तो that is okay, that is good, because इतनी स्मॉल है, इतनी स्मॉल है कि हम उसको डिटेक्ट ही नहीं कर पाते, तो हम इसको निगलेक्ट कर देते हैं जब हम particle physics कर रहे होते हैं, तो वही निगलेक्ट gravity. सेकंड जो फोर्स है वो वीक फोर्स है, डेफिनेटली वो फर्मियॉन पे एक्ट करती है। फर्मियॉन अभी देख लेते हैं क्या है। अगर ग्रुप थ्योरी की बात की जाए तो उसमें जो सिमेट्री है वो एस यू टू सिमेट्री को वो फॉलो करता है, ठीक है। अगर एस यू टू सिमेट्री है तो हम टू का स्क्वायर ले लेते हैं, वो आ जाता है फोर, और फोर माइनस वन करें तो हमारे पास आ जाता है थ्री। तो हमारे पास थ्री जनरेटर्स होते हैं उसके, मतलब जो कि उस फोर्स को जनरेट कर रहे होते हैं, तो वो हमारे पास होते हैं W plus minus and Z bosons, means के तीन उसके मीडिएटर्स होंगे, और इसकी रेंज कितनी है ten to the power minus seventeen के अराउंड बोर्ड। अब ये थोड़ी सी वेरी कर सकती है, कहीं पे लिखा होगा माइनस एटीन, कहीं पे लिखा होगा माइनस सिक्सटीन, तो ये इस रेंज में एक्ट कर रही होती है। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि इसकी जो रिलेटिव स्ट्रेंथ है वो about ten to the power minus five है, अगर आपके पास क्या हो, आ, आ, उसको कंपेयर करो स्ट्रॉन्ग फोर्स के साथ। और डेफिनेटली उसका जो इंटरेक्शन है उसको बीटा डिके से हम डिनोट कर सकते हैं कि बीटा डिके जो है वो due to the weak force होता है। अच्छा, नेक्स्ट है हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। डेफिनेटली उन particles पे एक्ट करेगी जिन पर इलेक्ट्रिक चार्ज होगा, और ये you one symmetry को फॉलो करती है, और इसका एक ही जनरेटर है वो है वन, और उसको हम कहते हैं फोटोन, और इसकी भी रेंज क्या है, इनफाइनाइट है, और ये about one over thirty one thirty seven time weaker है as compare to strong force. और डेफिनेटली इसके अंदर आपके पास जो अट्रैक्शन और रिपल्शन है वो ड्यू टू द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है, और केमिकली जो जितने भी रिएक्शन है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की वजह से हो रहे होते हैं। नेक्स्ट बड़ी इंपॉर्टेंट है हमारे पास स्ट्रॉन्ग फोर्स। किन किन पे एक्ट करती है? क्वार्क्स एंड ग्लूऑन्स पे। ओके, केज थ्योरी की अगर बात की जाए, ग्रुप थ्योरी में एस यू थ्री सिमेट्री को फॉलो करती है, तो अगर हम थ्री का क्यूब स्क्वायर लें तो हमारे पास आ जाता है नाइन, नाइन में से वन माइनस करें तो हमारे पास आ जाता है एट। तो एट जनरेटर्स हैं इसके जो कि इस स्ट्रॉन्ग फोर्स को जनरेट करते हैं, जिनको हम ग्लूऑन कहते हैं। तो इसका मतलब है एट ग्लूऑन्स रिक्वायर्ड है हमारी स्ट्रॉन्ग फोर्स को डिस्क्राइब करने के लिए। अब यहाँ पे बड़ी मजे की बात है, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो इनफाइनाइट फोर्स है, और हमने इसको पढ़ा है कि ये इनफाइनाइट नहीं है, ये तो वेरी वेरी टाइनी फोर्स है, ten to the power minus fifteen metre पे एक्ट करती है। तो मैंने यहाँ पे एरो लगाया हुआ है, we will we will talk about this कि ये कैसे इनफाइनाइट फोर्स है, ठीक है, और डेफिनेटली ये न्यूक्लियर रिएक्शन पे आ, की तरफ लेके जाती है। अच्छा जी, ये तो होगी हमारे पास fundamental forces, weak force, electromagnetic force and strong force. Weak force के जनरेटर थ्री, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के जनरेटर वन और स्ट्रॉन्ग फोर्स के जनरेटर एट, ठीक है। कौन कौन से हैं ये भी पता चल गई, रेंज भी पता चल गई और इनकी स्ट्रेंथ भी, रिलेटिव स्ट्रेंथ भी पता चल गई। नेक्स्ट चलते हैं। अब what is meant by force carrier. अभी मैं बात कर रहा था जी कि इसके तीन फोर्स कैरियर हैं, इसके तीन जनरेटर्स हैं। What is meant by that, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, मे बी काफी लोगों के कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हूँ। The force between the gravitating bodies, मतलब ऐसी बॉडी जिनके दरमियान ग्रेविटेशनल फोर्स है, अगर वो इंस्टेंटेनियसली एक्ट करे, मतलब मैस मैस से डायरेक्ट इंटरेक्ट करे, ठीक है, जिसको हम कहते हैं एक्शन एट अ डिस्टेंस, तो होगा क्या? मतलब मैस ने डायरेक्टली दूसरे मैस से इंटरेक्ट कर लिया without any source, without any field, ठीक है, तो it actually violate the special theory of relativity. Means that कि हम जो इंफॉर्मेशन ट्रेवल करा सकते हैं वो greater than speed of light नहीं जा सकती, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट से हम ऊपर नहीं जा सकते, ठीक होगी बात। तो अगर डायरेक्ट मैस मैस इंटरेक्ट करें तो it means we are violating this the special theory of relativity. तो फिर आइडिया आया कि हमारे पास मैस एक फील्ड बनाती है, उस फील्ड में दूसरा मैस फोर्स फील करता है। तो मैस फील्ड बनाई और उस फील्ड में दूसरे मैस ने फोर्स फील की। बिल्कुल इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह हम कहते हैं कि एक चार्ज है, उसने भी एक फील्ड बनाई जिसको इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, और दूसरे चार्ज ने उसकी फील्ड को फोर्स किया जिसको हम इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं। ये तो था क्लासिकल कॉन्सेप्ट कि एक चार्ज के अराउंड फील्ड है, उस फील्ड में दूसरा पार्टिकल आएगा तो वो उसकी फोर्स को फील करेगा। That is very simple and trivial, ठीक है। लेकिन जब हम क्वांटाइज्ड एनर्जीज की बात करते हैं, जब हम क्वांटाइज्ड सिस्टम की बात करते हैं, तो फिर हमें जो फील्ड होगी उसको भी क्वांटाइज्ड करना पड़ता है। जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है, उसकी क्वांटाइज्ड फॉर्म जो है फोटोन, ठीक है। अब फर्ज कर लें ये आपको नजर आ रहे हैं, एक आपके पास ये, अम, इलेक्ट्रॉन है, दूसरा भी आपके पास इलेक्ट्रॉन है। आपको पता है कि जब दो इलेक्ट्रॉन करीब आते हैं तो they will repel each other. लेकिन जब हम particle physics कर रहे होते हैं या हम क्वांटम इलेक्ट्रोडायनामिक्स कर रहे हो, क्वांटम इलेक्ट्रोडायनामिक्स कर रहे हो, सिर्फ क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनामिक्स नहीं, क्वांटम इलेक्ट्रोडायनामिक्स कर रहे हो, क्यू ई डी, उसमें इंटरेक्शन कुछ इस तरह से होती है। फॉर एग्जांपल ये पार्टिकल क्लोज आए, आ गए, अब डेफिनेटली एक पार्टिकल ने फोटोन एमिट किया और दूसरे पार्टिकल ने फोटोन रिसीव किया और ये कम्युनिकेट किया कि भाई हम क्लोज क्लोज आ गए हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि फील्ड में कम्युनिकेट करते थे थ्रू फील्ड। अब थ्रू क्वांटाइज्ड फील्ड वो एक दूसरे कम्युनिकेट कर रहे हैं। अब कम्युनिकेट करने के बाद क्या होगा, they will repel each other, ठीक है। तो ये आपके पास क्वांटाइज्ड स्टेट है जिसमें क्वांटाइजेशन की वजह से या एक फोटोन की वजह से मीडिएशन हुई, फोटोन की वजह से एक फोर्स एक जगह से दूसरी जगह मीडिएट हुई, मतलब एक दूसरे से उन्होंने कम्युनिकेट किया कि हाँ भाई हमने दूर जाना है, ठीक है। तो ये जो आपके पास एक डायग्राम बनती है ये वाली, इस डायग्राम को हम कहते हैं फाइनमैन डायग्राम, ठीक है। कि इलेक्ट्रॉन एक इधर से आया, एक इधर से आया, बीच में उन्होंने फोटोन एमिट किया, they will spread, ठीक है। तो इसका मतलब है फोर्स कैरियर। जी है हमारे पास फोर्स कैरियर।
सर सर दोनों फोटोन इमिट करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन्स तो आए, मतलब एक ही
नहीं नहीं नहीं, एक एमिट करेगा दूसरा रिसीव करेगा, एक ने एमिट किया दूसरे ने रिसीव किया, ठीक है।
दूसरा। अच्छा ठीक।
इनमें से कोई भी कर सकता है, हाँ, सेंडर और मैसेंजर, ठीक है।
सेंडर और मैसेंजर।
तो इस केस में आपके पास ये जो डायग्राम बन गई है, ये जो आपको डायग्राम बन रही है, इसको हम कहते हैं फाइनमैन डायग्राम। इसको वैसे हम लिखते होते हैं इस तरह से, ये भाभा स्कैटरिंग है I hope, जिसमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल कर जाते हैं। यहां से आपके पास ये मीडिएशन आ गई। तो ये फाइनमैन डायग्राम है जिसने particle physics को रेवोल्यूशनाइज कर दिया, और टाइम यहां से यहां पे रन कर रहा है, टाइम की डायरेक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अ, क्या हुआ, वॉइस नहीं आ रही? ओके, वॉइस आ रही है, मुझे लगा वॉइस ही नहीं आ रही। अच्छा जी, नेक्स्ट हम नेक्स्ट चलते हैं जी। फोर्स कैरियर का पता चल गया। अब ये हमारे पास है standard model of particle physics. जिस तरह से जो केमिस्ट्री के लोग होते हैं ना, उनके पास जैसे आपके पास पीरियोडिक टेबल होता है ना, मतलब उसमें सारे के सारे एलिमेंट्स नजर आ रहे होते हैं, hydrogen, helium, lithium, neon, boron, सारे। इसी तरह आपके पास जो particle physics है उसमें पूरा का पूरा एक पीरियोडिक टेबल है जिसको हम कहते हैं standard model of particle physics या एलिमेंट्री फिजिक्स। अब इसमें सारे फंडामेंटल पार्टिकल मौजूद हैं। अब इनको हम वन बाय वन देखेंगे और सारों की प्रॉपर्टीज को भी ध्यान से पढ़ेंगे और डेफिनेटली इससे मल्टीपल क्वेश्चन बनते हैं जो कि डायरेक्ट पूछे जाते हैं आपके PPSC FPSC के एग्जाम में, और हमें डेफिनेटली अगर उसको वैसे तैयार नहीं किया हुआ तो हमें उसका पता नहीं चलता। ठीक है, अच्छा, पहली फैमिली क्या है हमारे पास, वो फर्मियोनिक्स है। ठीक है, यहां से लेके यहां तक ये सारे हमारे पास फर्मियॉन्स हैं। अब फर्मियॉन्स क्या होते हैं? वो पार्टिकल जो फर्मी डिरैक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं वो फर्मियोनिक होते हैं, या हम वैसे भी कह सकते हैं जो कि पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं वो फर्मियोनिक होते हैं, या हम ये कह सकते हैं जिनकी हाफ इंटीग्रल स्पिन होती है वो फर्मियोनिक होते हैं। तो डिफरेंट वेज के साथ बता सकते हैं कि फर्मियोनिक क्या है। दूसरी जो फैमिली है वो हमारे पास,
सर और एंटी सिमेट्रिक वेव फंक्शन होता है इनका, वेव फंक्शन एंटी सिमेट्रिक।
हाँ, हाँ, वेव फंक्शन की बात करें, वेव फंक्शन की बात करें तो वो एंटीसिमेट्रिक वेव फंक्शन होगा। ठीक है, इसी तरह आपके पास जो बोसोनिक पार्टिकल हैं वो क्या होंगे, वो ये हैं। अब इन ये किस स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं, ये आपके पास बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं, या हम ये कह सकते हैं इसकी इंटीग्रल स्पिन होती है, या हम ये कह सकते हैं कि इसका सिमेट्रिक वेव फंक्शन होता है। ठीक है, तो डिफरेंट वेज के साथ बता देते हैं, लेकिन जो मोस्ट जेनेरिक वे है वो ये है कि आप ये बताओ कि they actually follow which symmetry. ठीक है, क्योंकि ये जो आपके पास स्पिन है ना, ये हम असाइन करते होते हैं, इनको खुद से असाइन करते हैं। हाँ, क्वांटम फील्ड थ्योरी करते हुए ये खुद से हाफ इंटीग्रल इंटीग्रल स्पिन निकल के आती है, लेकिन हम इसको खुद से असाइन की होती है पहले। ठीक है, लेकिन अब क्वांटम फील्ड थ्योरी में डेफिनेटली हर एक को वो फर्मियानिक को वो खुद से उसकी ओरिजिनेट होके आती है, वो मैथमेटिकली निकल के आती है, लेकिन स्टैटिस्टिक्स एक्चुअली चीज है जो कि आपको डिफाइन करती है कौन सा पार्टिकल कौन सा है। ओके, अब फर्मियॉन्स की बात कर लेते हैं। फर्मियॉन में दो कैटेगरीज जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा जी, कौन कौन सी हैं? क्वार्क्स हैं और लेप्टॉन्स हैं। सही होगी बात। अच्छा, अब क्वार्क्स क्या है और लेप्टॉन्स क्या हैं? क्वार्क्स वो जो कि स्ट्रॉन्ग फोर्स को फील करते हैं, ठीक है, और वी कैन से कि यस, और जो लेप्टॉन्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग फोर्स का कोई पता नहीं है, ठीक है। मतलब स्ट्रॉन्ग फोर्स जो कि न्यूक्लियर फोर्स है वो जस्ट क्वार्क्स पे लगती है, लेप्टॉन्स पे लगती नहीं है। लेप्टॉन्स ब्लाइंड हैं, उनको कोई पता नहीं है there is a kind of we can say strong force, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग फोर्स का उनको कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे बता देता हूँ, और क्या है, एक आपके पास अप क्वार्क है और एक उसकी दूसरी जो आ, क्या कहते हैं उसका जो भाई है वो है आपके पास डाउन। ये फर्स्ट जनरेशन नहीं, anti no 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 that is not a anti particle.
एंटी पार्टिकल, anti particle. अच्छा
ये फर्स्ट जनरेशन का, ये फर्स्ट जनरेशन है और इसमें अप एंड डाउन है और ये स्टेबल है।
ठीक है, हाँ जी।
फर्स्ट जनरेशन स्टेबल है और लाइटर particles हैं, मतलब कि अप एंड डाउन जो है ये डिके नहीं करते, ठीक है, ये स्टेबल है। अच्छा, और इसी के साथ जो उसकी अगली फैमिली है वो लेप्टॉन्स में, वो इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो है, ठीक होगी बात। तो ये फर्स्ट जनरेशन है, ये आपको नजर आ रही है, ये वाली फर्स्ट रो जो है, फर्स्ट कॉलम जो है फर्स्ट जनरेशन है, सेकंड जो है सेकंड जनरेशन है, और थर्ड जो है वो थर्ड जनरेशन है। अब first, second and third generation है क्वार्क्स एंड लेप्टॉन की, इनमें फर्क क्या है? फर्स्ट जनरेशन पहली बात वो स्टेबल है, दूसरी बात वो लाइटर है एज कंपेयर टू अदर, और जो दूसरी जनरेशन है जिसमें चार्म एंड स्ट्रेंज क्वार्क आता है वो जस्ट हैवी कॉपीज हैं फर्स्ट जनरेशन की, मतलब कि अप क्वार्क और चार्म क्वार्क में और कोई फर्क नहीं है सिवाय मैस का, या वो अनस्टेबल है as compare to up quark. इसी तरह जो डाउन क्वार्क है और स्ट्रेंज क्वार्क है इसमें कोई फर्क नहीं है सिवाय इसके कि वो हैवी है। हैवी का मतलब ये नहीं है कि वो मोटा हो गया है, मतलब मोटा छोटा नहीं हुआ क्योंकि वो फंडामेंटल पार्टिकल ही है, मतलब पॉइंट particles हैं, तो जस्ट वो हैवी है as compare to this one, और वो डिके कर जाता है, मतलब वो स्टेबल नहीं है। इसी तरह आपके पास इलेक्ट्रॉन की भी हैवी कॉपी है जो कि म्यूऑन है, और न्यूट्रिनो की भी हैवी कॉपी है जो कि म्यूऑन न्यूट्रिनो है। ओके, इसी तरह थर्ड जो जनरेशन है वो भी आपके पास हैवी कॉपी है, टॉप एंड बॉटम, और इसी तरह टाउ एंड टाउ न्यूट्रिनो। ठीक होगी बात। तो फर्मियॉन्स में आपके पास दो फैमिलीज, क्वार्क्स एंड लेप्टॉन्स, फिर उसके अंदर थ्री जनरेशन वन टू एंड थ्री जो कि एक्चुअली हैवी कॉपीज हैं और अनस्टेबल है। अब यह यहाँ पे बड़ी मजे की बात है, यहाँ पे इसकी मैस लिखा हुआ है, जो अप क्वार्क का मैस है वो जस्ट 2.2 MEV है, ठीक है, और इसका कितना है, यहाँ पे I hope इसने थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम है, ये इससे हैवी होता है। और जो टॉप क्वार्क है वो 173, सॉरी गलत गलती नहीं है, जीईवी लिखा हुआ है, 125 गीगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, और यहाँ पे क्या है 173 गीगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, वो जीईवी में है, जिसका मतलब ये जस्ट हैवी कॉपीज है। नेक्स्ट देख लेते हैं चार्ज। अप क्वार्क पे चार्ज है टू ओवर थ्री का, ओके गुड।
चार पे भी टू ओवर थ्री है, टॉप पे भी टू ओवर थ्री है। स्पिन की बात करें, ये भी वन ओवर टू है, ये भी वन ओवर टू है और ये भी वन ओवर टू है। इसी तरह अगले की जो डाउन है वो four point seven M E V है, ये नाइन्टी सिक्स एम ई वी और ये फोर पॉइंट वन जी ई वी, ठीक है। और जो डाउन है इस पर जो चार्ज है वो माइनस वन ओवर थ्री होता है और इसकी स्पिन भी वन ओवर टू ही है, ठीक है, क्योंकि जितने फर्मियॉन्स हैं उनकी हाफ स्पिन होगी। इसी तरह आपके पास इलेक्ट्रॉन है, म्यूऑन है और टाउ है। तो इसी तरह आपके पास न्यूट्रिनोज भी हैं। अब लेकिन न्यूट्रिनोज की बड़ी मजे की बात है, इनका मैस बहुत थोड़ा है, order of electron volt, just electron volt, ठीक है। तो इनको ढूंढना बड़ा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है जी? क्योंकि एक तो इनके पास चार्ज नहीं है, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, और फिर इनका मैस भी बहुत कम है, और फिर जस्ट इंटरेक्ट करते हैं वाया वीक फोर्स, ठीक है। तो ना ही स्ट्रॉन्ग फोर्स इंटरेक्ट करते हैं, ना ही आपके पास और किसी वे के साथ, तो जस्ट वीक फोर्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं ये न्यूट्रिनो साहब जो है। अब यहाँ पे बड़ी मजे की बात है, नेक्स्ट जो आप जो बताने लगा वो है बोसॉन्स। अब बोसॉन क्या है? जस्ट फोर्स कैरियर्स हैं, मतलब ये जो आपके पास क्वार्क्स एंड लेप्टॉन्स हैं, इनके दरमियान जो फोर्स को कैरी करते हैं वो बोसोनिक पार्टिकल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये लिखा हुआ है ग्लूऑन। ग्लूऑन किन किन के साथ फोर्स कैरी करता है जी? इन इन के साथ। ग्लूऑन जस्ट आपका क्वार्क के साथ जो है वो इंटरेक्ट करता है, ठीक हो बात। नेक्स्ट है आपके पास फोटोन। फोटोन क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है तो वो डेफिनेटली जिस जिस पर चार्ज होगा उस उसके साथ इंटरेक्ट करेगा। इसका मैं कलर चेंज करता हूँ ताकि वो नजर आए। ये जो फोटोन है ये आपके सारे क्वार्क्स और इलेक्ट्रॉन, म्यूऑन और टाउ शाओ के सारों के साथ इंटरेक्ट करेगा, ठीक होगी बात। डब्ल्यू प्लस माइनस और जी बोसॉन जो है वो आपके वीक फोर्स के कैरियर है, और वीक फोर्स लेप्टॉन्स भी फील करते हैं और क्वार्क्स भी फील करते हैं, ठीक है। तो जो आपके पास वीक फोर्स के कैरियर्स हैं वो किस किस के साथ इंटरेक्ट करेंगे, मैं ब्लैक कलर ले लेता हूँ, ये इन सारों के साथ। ओके, ये तो हमें बात, बात आ गई समझ, ठीक है। एक रह गया वो है higgs boson. अब higgs boson एक ऐसी बला है, अब यहाँ पे आपने देख लेना है कि इनके जो चार्जेस हैं, ग्लूऑन पे कोई चार्ज नहीं है, फोटोन पे कोई चार्ज नहीं है, जी बोसॉन पे कोई चार्ज नहीं है, डब्ल्यू प्लस माइनस चार्ज होता है इस पे, लेकिन इनकी सारों की स्पिन क्या है, वन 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 वन, ठीक है। एक है जिसकी स्पिन जीरो है, वो स्केलर कहलाता है, जो कि हिग्स है। अच्छा, ये तो हमने देख लिया कि फॉर
अच्छा सर यहाँ पे ना स्पिन को एक्सप्लेन करिएगा जरा दोबारा से।
स्पिन वही है जो कि हम बात कर रहे होते हैं, इंट्रिंसिक स्पिन है इसकी, ठीक है। मतलब आ, हमारे पास जो स्पिन होती है ना वो एच कट के ऑर्डर में होती है, ठीक है। तो अगर हम कह रहे हैं कि हाफ स्पिन है, इसका मतलब है कि हाफ एच कट का ऑर्डर है उसके पास, मतलब कि हाफ एच कट की फॉर्म में इसके पास में।
अच्छा सर एक मिनट, मैं, मैं कुछ ऐड करता हूँ इसके अंदर।
हम्म
ये एच कैट जो है ये एच ओवर टू पाई होता है,
हम्म हम्म जी जी,
तो ये चीज नहीं आती इससे, तो इसका मतलब ये नहीं कि ये घूम रहा है।
क्या ए, क्या आती है इसकी?
मैंने कहा ये, ये तो एंगुलर मोमेंटम के बराबर नहीं होता, M V R is equal to N H over two pi dimensions.
हाँ, डायमेंशन स्पिन की आती है ना, मतलब घूमने की आती है।
तो फिर इस, इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि इसको घूमना है।
नहीं, इसका को, इसका लाजमी नहीं है मतलब।
अच्छा, जिस तरह क्वार्क्स के ऊपर जो हम कहते हैं कि ये कलर, कलर, कलर को डिफाइन करते हैं, तो वहां पे कलर समथिंग एल्स होता है, वो कलर
हम्म, बिल्कुल परफेक्ट बात है आपकी। जब हम कलर डिफाइन कर रहे हैं तो दैट इज नॉट मीन्स के कोई क्वार्क जो है वो रेड कलर का है या ब्लू कलर का है।
ये वाला कलर नहीं होता। तो इस तरह
आपकी आवाज़ कट रही है। हेलो,
अब सही आ रही है।
बोलें ज़रा। कोई नहीं आ रही। बिल्कुल ऐसी बात है जो आपने बात की कि जिस तरह से हमारे पास हम क्वार्क्स की कलर की बात करेंगे आगे, क्योंकि मैंने आपको पूरा रिदम बताया। क्वार्क्स में हम कलर कहते हैं तो कोई कलर शलर मतलब हम खुद डिफाइन कर रहे हैं अपनी इजीनेस के लिए कि क्वार्क्स पे कलर है। Definitely there are some kind of three things जो कि एक्चुअली एक दूसरे को वो इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो हमने उसको कलर से डिनोट कर दिया ताकि हम इजीली लेके चल सकें। बिल्कुल वैसे ही आपके पास जो स्पिन, स्पिन की, एक मिनट, एक, एक मिनट, जो स्पिन की आपके पास वैल्यू आ रही होती है वो ऑर्डर ऑफ एच कट आ रही होती है, ठीक है।
Excuse me sir.
अब लाजमी इसका नहीं है मतलब कि वो डेफिनेटली वो स्पिन कर रहा हो, ठीक है। स्पिनिंग यहाँ पे जरूरी नहीं है, उसकी मैं आपको जस्ट एक सिंपल से एग्जांपल दे देता हूँ, बहुत सिंपल से एग्जांपल है और आपको उस, उस पर पता होगा। हम एंगुलर मोमेंटम लिखते होते हैं इस तरह से, do you, do you remember, ठीक है, एच कट, ठीक है, ओके। अब हमें पता है n is equal to one state पे L is equal to zero हुआ करता है, और इस केस में हमारे पास जो एंगुलर मोमेंटम है वो जीरो आ गया। मतलब अगर हाइड्रोजन का एटम ले लें और इलेक्ट्रॉन उसके गिर्द मूव कर रहा है, n is equal to one है, फर्स्ट शेल है, तो angular momentum is zero. What is meant by that? Angular momentum है कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, तो अगर वही जीरो है तो इसका मतलब है कि electron is not revolving around the nucleus, ठीक है। तो there is no resemblance with quantum mechanical term with the classical, ठीक है। तो क्लासिकली है कि एंगुलर मोमेंटम का मतलब है कोई चीज रिवॉल्व करी है।
क्वांटम मैकेनिकली एंगुलर मोमेंटम एक इलेक्ट्रॉन का अराउंड द ऑर्बिट जस्ट ये बता रहा है कि ऑर्बिट की शेप क्या है, या वो स्फेरिकल है या वो डम्बल्ड शेप है या वो डोनट बनाए हुए है और उसके ऊपर एक डम्बल है, एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। तो there is no relation with the spin, ठीक है। हाँ, इसकी डायमेंशन स्पिन की आती है, डेफिनेटली हम इसको इसलिए स्पिन कहते हैं, लेकिन that is not revolving at all, ये जस्ट एक उसकी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन है वो आपने किया था, वो पूछ लें, कौन क्वेश्चन कर रहे थे?
जी ए, जी सर मैं पूछना ये चाह रहा था ये जो ग्लू ऑन है ये क्वार्क्स के दरमियान जो स्ट्रॉन्ग फोर्सेस और वो उनको कैरी करते हैं ये?
परफेक्ट, यस, ठीक है। जो आपके पास क्वार्क्स हैं उनकी जो बाइंडिंग है, जो उनके दरमियान जो फोर्स की मीडिएशन है, उसका हम डिटेल से देखेंगे, वो रिस्पॉन्सिबल हैं ग्लूऑन्स, जो कि उनको जोड़ कर रखते हैं। अब इसका नाम भी उन्होंने बड़ा मजे का रखा है, गिल्लू नहीं होता गिल्लू जोड़ने वाला, ठीक है, इसी से उसका नाम रखा है उन्होंने ग्लूऑन्स।
यस सर यस।
तो वो अम, आपको पता है जैसे प्रोटॉन के अंदर क्वार्क्स होते हैं, वो क्वार्क्स एक्चुअली ग्लूऑन ने ही जोड़ के रखे होते हैं, उसको हम डिटेल से देखेंगे आगे, ठीक है। अच्छा जी, और कोई क्वेश्चन तो नहीं है?
सर ये दूसरी बात मैं ये कहना चाह रहा था कि फोटोन है जो वो नीचे वाले तीन के साथ भी यानी कि चार्ज फोर्स कैरी करते हैं ये इलेक्ट्रॉन म्यून और टाउ।
हाँ हाँ
तो ये सर क्या इनमें डिफरेंस है ये ये भी क्यों नहीं ये सारों को करते हैं या ग्लूऑन को सारों को क्यों नहीं करते?
हाँ, अब देखिए ना, अ, जो फोर्स कैरियर्स हैं, जिस तरह के मैंने सिंपली आपको बताया कि फोटॉन जो है वो चार्ज के साथ डील कर रहा होता है ना, जैसे कि आपको पता ना कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा, चार्ज डिपेंडेंट डिपेंडेंसी है, ठीक है, इलेक्ट्रिक चार्ज कह सकते हैं, डिपेंडेंसी है, ठीक है।
जी सर।
इसीलिए जिस पर इलेक्ट्रिक चार्ज होगा उसके साथ इंटरेक्ट करेगा, सिंपल की बात, सिंपल सी बात, ऐसी बात है ना।
ठीक है sir.
अब जो ग्लूऑन है ना, इस पर कलर चार्ज होता है, उसको हम आगे जाके बात करेंगे। अब जिस पर कलर चार्ज होगा ग्लूऑन सिर्फ उसके साथ इंटरेक्ट करेगा। अब वो कलर चार्ज के लिए सिर्फ हमारे पास क्वार्क्स है जिन पर कलर चार्ज होता है, तो सिर्फ ग्लूऑन कलर चार्ज के साथ इंटरेक्ट करता है, ठीक है।
Okay okay sir satisfied okay sir.
ओके, नेक्स्ट चलते हैं जी। अच्छा, तो ये हमने इसको डिटेल से देख लिया। अब बड़ी इंपॉर्टेंट है कि फर्मियोनिक पार्टिकल भी देख लिए, बोसोनिक पार्टिकल भी देख लिए, और बोसोनिक में दो फैमिलीज देख ली, एक स्केलर है जो कि हिग्स है, वो हम इस पे बात करेंगे, और बाकी वेक्टर बोसॉन्स हैं जो कि एक्चुअली गेज बोसॉन्स हैं और वो मीडिएटर्स हैं बिटवीन द फर्मियोनिक पार्टिकल और फोर्स को कैरी करते हैं। अच्छा, इसकी एक सिंपल सी समरी कर लेते हैं फिर। एलिमेंट्री पार्टिकल्स, हम्म,
Can quarks exist independently?
क्या?
Quarks independently exist कर सकते हैं?
ओके, नहीं, अ, नहीं कर सकते। अ, हाँ, इस इधर एक और क्वेश्चन आंसर मैं देता हूँ। वो पार्टिकल इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है जिसके पास इलेक्ट्रॉन के टाइम चार्ज मौजूद हो, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर चार्ज हो। फॉर एग्जांपल टू इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन या माइनस वन इलेक्ट्रॉन या three electron, order of electron के इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर चार्ज होगा तो वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है। फ्रैक्शनल चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन का फ्रैक्शनल चार्ज कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता। और जब हम कहते हैं ना कि एक क्वार्क्स पे जो चार्ज है, जो क्वार्क्स पे चार्ज है वो है हमारे पास कितना जी, two over two over three, two over three what, two over three electron, ठीक है।
Two by three.
इलेक्ट्रॉन को हम यूनिट चार्ज कंसीडर कर रहे हैं जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज है। तो जब तक ये इंटीग्रल मल्टीपल नहीं बनता वो इंडिपेंड-, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, ठीक है। और इसकी एक और भी कंडीशन है, वो कलर चार्ट पे बेस करिए, वो हम आगे जाके देखेंगे, ठीक है, कि सारे मिला के चार्ज अगर कलर वाइट बनता है तो वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, अगर वाइट नहीं बनता तो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता नहीं है, ठीक है। तो ये बड़ी मजे मजे की चीजें हैं, तो हम देखेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि हमारे पास क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्री पार्टिकल्स। तो दो, हाँ, दो तरह से हमने क्लासीफाई कर लिया, फर्मियोनिक और बोसोनिक पार्टिकल। फर्मियोनिक वो जो कि जिनकी हाफ इंटीग्रल स्पिन होती है या फर्मी डायरैक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं, और बोसोनिक वो जो कि बोस आइंस्टाइन स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करते हैं और जो कि फोर्स कैरियर्स हैं, ठीक है। और फर्मियोनिक में दो, दो एक और फैमिली जो कि लेप्टॉन्स हैं जिनको स्ट्रॉन्ग फोर्स का कोई पता नहीं है, और क्वार्क्स हैं जिनको स्ट्रॉन्ग फोर्स का भी पता है और आपके पास वीक फोर्स के साथ भी इंटरेक्ट करते हैं। दूसरे हैं गेज बोसॉन्स जो कि वेक्टर बोसॉन्स है, ग्लूऑन, फोटॉन्स, वीक फोर्स और ग्रेविटॉन अभी नजर आएगा तो होगा, अदरवाइज अभी नहीं पता। और आपके पास higgs boson है। अब higgs boson की बात कर लेते हैं कि higgs boson क्या बला है। अ, इससे पहले ये आपके पास इंटरेक्शन है, ये थोड़ी सी वैसे इसी तरह ही बताई जा सकती है या मैंने जैसे पीछे बताई है वैसे बता सकते हैं कि पहले हम देख लेते हैं कि फोटोन किस किस से इंटरेक्ट करता है। फोटोन करता है जी लेप्टॉन से, ठीक है, लेप्टॉन में किसमें, इलेक्ट्रॉन से, म्यूऑन से और टाउ से करता है, ठीक है। फिर किससे करता है जी आपके पास, वीक बोसॉन से करता है, वी-, ए, इसके साथ डब्ल्यू जी प्लस माइनस के साथ करता है, डेफिनेटली ये चार्ज पार्टिकल है। फिर किससे करता है जी, ये क्वार्क से करता है, ठीक होगी बात। तो इसका मतलब है कि ये फोटोन इन, इनके साथ इंटरेक्ट करता है। बिल्कुल इसी तरह अगर देखा जाए, अ, जी बोसॉन जो है वो किस किस के साथ इंटरेक्ट करता है, मैं इसको मिटा लेता हूँ ताकि हमें नजर आ जाए। जी बोसॉन जो है इसके साथ भी, क्योंकि ये वीक फोर्स है, इसके साथ भी और इसके साथ भी, और आपके पास जो है जितने क्वार्क्स हैं उसके साथ भी। तो डेफिनेटली ये वीक फोर्स का कैरियर है, ये आपके लेप्टॉन और क्वार्क दोनों के साथ जो है वो इंटरेक्ट करेगा। अच्छा, नेक्स्ट आपके पास ग्लूऑन्स आ जाते हैं, और ग्लूऑन पता है आपको मैंने बताया जस्ट क्वार्क के साथ डील करते हैं, तो they are just connected with that thing, okay. अब higgs boson जो है वो आपके पास क्या बला है, इसको हम देख लेते हैं ये, ठीक है। Higgs actually gives mass to the fundamental particles, ठीक है।
अब ये बड़ी मजे की बात है, आपको पता है कि जब ये जो क्वांटम मैकेनिक्स थी और रिलेटिविस्टिक क्वांटम मैकेनिक्स थी और क्वांटम फील्ड थ्योरी थी, ये ट्वेंटियथ सेंचुरी के लोगों के काम थे, ठीक है। First half of the twentieth century और second half of the twentieth century सारे सारे के सारे लोग मिलकर क्वांटम फील्ड थ्योरी और standard model को ही काम कर रहे थे। अच्छा, अब standard model बना लिया भाई, लेप्टॉन्स हैं भाई, क्वार्क्स हैं, बोसॉन्स हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। ये जब सारी मैथमेटिकल फ्रेमवर्क बना लिया तो पता क्या चला कि सारे के सारे मैस जो हैं या सारे के सारे पार्टिकल जो हैं वो मैसलेस हैं। मीन्स के इलेक्ट्रॉन भी मैसलेस है, क्वार्क्स भी मैसलेस है, सारे के सारे मैसलेस हैं। अब मैसलेस का मतलब बहुत ही भयानक था कि सारे के सारे पार्टिकल स्पीड ऑफ लाइट के साथ मूव कर सकते हैं, क्योंकि जो पार्टिकल मैसलेस होगा वो स्पीड ऑफ लाइट के साथ मूव कर सकता है। तो ये तो तबाही हो गई। फिर पीटर हिग्स ने 1965 में उसने कहा भैया चलो जिधर इतना कुछ सपोज कर रही जा रहे हैं एक और चीज सपोज कर लेते हैं। अब उसने कहा कि there is a Higgs field separated and spreaded around all over the universe. कौन सी फील्ड? हिग्स फील्ड। अपने नाम से उसने कहा, पीटर हिग्स ने, हिग्स फील्ड है और वो universe में हर जगह फैली हुई है, हर जगह फैली हुई है, ठीक है, फील्ड ऐसे फैली हुई है। वैसे क्वांटम फील्ड थ्योरी का मतलब ये है कि हर फंडामेंटल पार्टिकल की एक फील्ड है जो कि universe में फैली हुई है। अच्छा, अब उसने कहा कि वो पार्टिकल जो हिग्स फील्ड के साथ इंटरेक्ट करेगा मैस गेन करेगा, और जो नहीं करेगा वो मैस गेन नहीं करेगा। इसका सिंपल सी एग्जांपल है, ये एक हट्टा कट्टा बंदा है पानी में, वैसे तो ये खुश रहा है, लेकिन अगर इसको कहा जाए भागो तो क्या होगा इसके साथ? क्या ये इजीली भाग पाएगा? हम्म, क्या?
No sir.
नो, ठीक है। इसका मतलब है इसको यहाँ पानी में जाने के लिए बड़ी दिक्कत करनी पड़ेगी। लेस देन वन मिनट रह गया, मैं उसके बाद आपको रिजॉइन करवाऊंगा उसी ग्रुप में, ठीक है। अच्छा, तो इसका मतलब है इसको पानी के अंदर गुजरने में बड़ी दिक्कत फील होगी, तो इसका मतलब ये फील करेगा कि मैं पानी के अंदर हूँ। लेकिन उसी दौरान अगर मैं एक फिश को कहूँ कि पानी में घूमे तो वो बड़ी शर शर ऐसे ऐसे करके घूमती रहेगी, उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब एक जस्ट एक एनालॉजी देने की है कि ये जो फिश है ये कोई भी फ्रिक्शनल फोर्स या फोर्स फील नहीं कर रही ड्यू टू द वाटर, ठीक है। But on the other hand ये जो फैट मैन है इसको एक टका के फोर्स मिल रही है ड्यू टू दैट वाटर। इसका मतलब है कि ये मोटा बंदा इसकी वजह से फ्रिक्शन फोर्स को।